Hi everyone, welcome back to our YouTube channel. मेरा नाम डॉक्टर सलीम जैदी है और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ गैस और एसिडिटी का एक परमानेंट सॉल्यूशन। आज के इस वीडियो में मैं आपको दो चीज़ें बताऊंगा। पहली चीज़ है एक breathing technique और दूसरी चीज़ है एक home remedy. इन दोनों चीज़ों को अगर आप अपना लेंगे तो उससे आप किसी भी तरह की और कितनी भी पुरानी गैस और एसिडिटी को हमेशा हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं। और अगर आपको एक्यूट कंडीशन रहती है, कभी अचानक से आपको गैस या एसिडिटी हो जाती है और इस चीज़ को आप कर लेते हैं तो उससे आपको दो मिनट के अंदर फ़ौरन आराम भी मिलना शुरू हो जाएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन दोनों चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, एसिडिटी यानी पेट में एसिड का बनना, आखिर ये प्रॉब्लम होती ही क्यों है? जो खाना हम लोग खाते हैं उसको पचाने के लिए हमारे पेट के अंदर एक एसिड बनता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। ये एसिड का काम होता है हमारे खाने को हज़म करना, उसको गलाना। लेकिन अगर ये एसिड ज़्यादा क्वांटिटी में बनने लगता है तो उसकी वजह से हमारे अंदर एसिडिटी बढ़ जाती है और सारी प्रॉब्लम्स जैसे कि पेट में दर्द, अफारा या गैस की शिकायत या सीने में जलन की शिकायत हमारे अंदर हो सकती है। अब ये ज़्यादा एसिड क्यों हो जाता है हमारे अंदर? दोस्तों, बहुत सारी आदतें हमारे अंदर ऐसी होती हैं जिनके कारण से अक्सर ये प्रॉब्लम हमारे अंदर क्रिएट होनी शुरू हो जाती है। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी फूड खाते हैं, मिर्च मसाले तला भुना ज़्यादा खाते हैं तो उस केस में आपके अंदर ये ज़्यादा बनने लगता है एसिड। अगर आप ज़्यादा स्ट्रेस में रहते हैं तो उसकी वजह से भी आपके अंदर एसिड ज़्यादा बनता है। अगर आप सुबह सुबह खाली पेट चाय कॉफ़ी का इस्तेमाल करते हैं या दिन भर चाय कॉफ़ी का ज़्यादा इस्तेमाल करते रहते हैं तो उसकी वजह से भी आपके अंदर ये एसिड ज़्यादा बन सकता है। ज़्यादा देर तक खाली पेट रहने से भी आपके अंदर एसिड ज़्यादा बनता है, या कई बार खाना स्किप करने की वजह से बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो सुबह नाश्ता करके जाते हैं और रात को आके खाना खाते हैं, तो ऐसे लोगों का सारा दिन पेट खाली रहता है, बीच बीच में वो चाय भी पीते रहते हैं। तो इन सब चीज़ों की वजह से अक्सर हमारे अंदर एसिड जो है वो ज़्यादा बनना शुरू हो जाता है। एसिड को कम करने के लिए अक्सर हम लोग एंटासिड मेडिसिन्स लेते हैं, यानी ऐसी मेडिसिन्स जो कि या तो डाइजीन की शक्ल में होती हैं या फिर वो खाली पेट खाने वाले कैप्सूल जैसे कि ओमिप्राजोल या पैंटोप्राजोल की शक्ल में होती हैं। इस तरह की दवाइयाँ हमें वक्ती तौर पे आराम दे देती हैं, इस एसिड को कम कर देती हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म आराम इससे हमें नहीं मिलता है। जब तक आप इनको खाते रहते हैं आपको सुकून रहता है, जैसे ही इसको छोड़ते हैं प्रॉब्लम आपकी वहीं कहीं वहीं वापस आ जाती है। तो आखिर इसका परमानेंट सॉल्यूशन क्या है? देखिए, अगर आप एसिडिटी और गैस से परमानेंट राहत चाहते हैं तो सबसे पहले तो आपको इसके कारणों को बदलना होगा, इनके इसके कारणों से बचना होगा। सबसे पहला काम आपको करना है अपनी लाइफस्टाइल को सुधारने का, क्योंकि कॉज जब तक नहीं जाएगा तब तक आपकी बीमारी की जड़ भी नहीं जाएगी।
इन कॉजेज़ से बचने के बाद दो ऐसी चीज़ें हैं जो कि अगर आप अपना लें तो उससे आप हमेशा हमेशा के लिए 100 परसेंट अपनी इस गैस और एसिडिटी की प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। इसमें से पहली चीज़ है breathing technique, जो कि मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, और दूसरी चीज़ है एक home remedy, जिसको बनाने का तरीका और खाने का तरीका भी मैं आपको अभी बताऊंगा। सबसे पहले बात करते हैं breathing techniques के बारे में। दोस्तों, बहुत सारी breathing techniques होती हैं जो कि आपको अलग-अलग तरह की प्रॉब्लम्स में रिलीफ प्रोवाइड करती हैं। ऐसी ही एक breathing technique है जो कि आपके पेट के अंदर बनने वाली एक्सेस गैस को और एसिडिटी को रिलीव करने का काम करती है। इस breathing technique को आपको रोज़ाना दिन में दो से तीन बार ट्राई करना है और अगर आप इसको एक्यूट कंडीशन में करते हैं, यानी कभी मान लीजिए अचानक से आपको बहुत ज़्यादा एसिडिटी और गैस हो रही है, उस समय अगर आप इसको करते हैं तो फ़ौरन आराम भी इससे आपको मिलना शुरू हो जाएगा। इस टेक्निक को करने के लिए आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले एक कंफर्टेबल पोजीशन में बैठ जाना है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अभी मैं बैठा हूँ एक चेयर पे, ऐसे ही आप एक चेयर पे बैठ जाइए और उसके बाद आपको क्या करना है, आपको इनहेल करना है अपने मुंह से और एक्सहेल करना है अपनी नाक से। अब ये इनहेल जो करना है उसका एक ख़ास तरीका है, वो मैं आपको बता देता हूँ। इनहेल आपको करना है अपनी टंग के थ्रू। अपनी टंग को आपको ऐसे राउंड राउंड एक पाइप की शक्ल में बनाना है और उसके थ्रू आपको इनहेल करना है। चलिए साथ साथ करते हैं। सबसे पहले अपनी टंग को ऐसे राउंड कर लीजिए। आपने देखा, हमने अपनी टंग को राउंड किया, उससे हमने डीप ब्रेथ ली अंदर मुंह से अपनी टंग के थ्रू और उसको धीरे धीरे अपनी नाक से फिर आपने वापस निकाला। इसको दो तीन बार रिपीट करते हैं। इस तरह से चार पांच बार आपको ये इनहेल और एक्सहेल करना है और दिन में दो से तीन बार आप इसको कम से कम ज़रूर करिए। किसी समय आपको ज़्यादा एसिडिटी हो रही है तो उस समय भी आप इसको कर सकते हैं। अगर आपने इसको अभी मेरे साथ किया है दोस्तों, तो आपने फील किया होगा कि जो आपका गला है यहाँ से लेके और आपके पेट तक आपको ठंडक का एहसास होने लगता है। ये ठंडक बेसिकली इसलिए होती है क्योंकि इस तरह से जब आप इनहेल करते हैं तो ये एयर आपकी पेट की और आपकी सीने की खाने की नली के अंदर उन नर्व एंडिंग्स को सूद कर देती है जो कि आपके एसिड को बनाने का काम करती है और इसकी वजह से तुरंत आपका एसिड बनना कम हो जाता है और आपको ठंडक का एहसास होता है। इसको रेगुलरली अगर आप फॉलो करेंगे तो आपको परमानेंट रिलीफ भी मिलेगा और एक्यूट कंडीशन में तो आप इसको ट्राई कर ही सकते हैं। दूसरी चीज़ है एक home remedy जिसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। इस home remedy को अगर आप breathing technique जो मैंने अभी आपको बताई इसके साथ में इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपको गैस, एसिडिटी और अफारे की शिकायत से आराम मिल जाएगा।
इस home remedy को बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, सिर्फ दो चीज़ों की ज़रूरत आपको इसके लिए पड़ेगी। पहली चीज़ होगी अजवाइन और दूसरी चीज़ है काला नमक। आपको क्या करना है, आपको एक टीस्पून अजवाइन लेनी है और इसको तवे पे डाल के हल्का सा रोस्ट कर लेना है। इसके बाद इसके अंदर आपको मिलाना है एक चुटकी काला नमक और इस एक चम्मच अजवाइन और काले नमक को डाल के आप मुंह में फाँकिए और ऊपर से आप पानी पी लीजिए। ये एक बहुत ही बढ़िया नुस्खा है दोस्तों, जो कि आपको एक्यूट कंडीशन में भी और क्रॉनिक कंडीशन में भी, यानी अगर आपको अचानक से ज़्यादा एसिडिटी हो रही है तो उस समय फौरी आराम के लिए भी और लॉन्ग टर्म यूज़ के लिए भी बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव रिजल्ट्स देती है। इसको अगर आप रेगुलरली इस्तेमाल करेंगे तो पुरानी से पुरानी गैस, एसिडिटी, अफारा और पेट दर्द की आपकी जो शिकायत है, इनडाइजेशन की जो आपकी शिकायत हो सकती है, वो ठीक होनी शुरू हो जाएगी। और इन दोनों ही चीज़ों को, यानी इस breathing technique को और इस home remedy को अगर आप साथ में इस्तेमाल करते हैं तो तो बल्ले बल्ले है आपकी, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा बढ़िया रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। बहुत ही जल्दी आपको आराम मिलना शुरू हो जाएगा और रेगुलरली इस्तेमाल कर लेंगे पंद्रह बीस दिन महीना भर तो परमानेंटली आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, प्रोवाइडेड कि आप उन कॉजेज़ से भी बचें जिनके बारे में आज इस वीडियो में हमने बात करी थी। इस नुस्खे को आपको दिन में दो टाइम इस्तेमाल करना है, खाना खाने के बाद, दोपहर का खाना खाने के बाद इसको आप ले सकते हैं एक टाइम, और एक टाइम इसको आप रात का खाना खाने के बाद ले सकते हैं। दोस्तों, अजवाइन के इस नुस्खे को इस्तेमाल करने से बहुत सारे लोग डरते भी हैं। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि अजवाइन गर्म होती है तो इसको गर्मी के मौसम में इस्तेमाल नहीं करना है, या बहुत से लोगों का मिजाज थोड़ा गर्म होता है, उन्हें लगता है कि अजवाइन खाएंगे तो और गर्मी बॉडी में बढ़ेगी। तो अगर आपको इस तरह की कोई प्रॉब्लम है तो इस केस में आप अजवाइन की डोज़ को कम भी कर सकते हैं। इसको आप किसी भी मौसम में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको प्रॉब्लम होती है, गर्मी ज़्यादा लगती है या अजवाइन खाने से कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो उस केस में आप अजवाइन को आधा चम्मच या उससे कम भी कर सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन कि आपकी बॉडी उससे कैसे रिएक्ट करती है। इसके अलावा पूरी तरह से सेफ़ और effective home remedy है, तो कोई भी इसको आराम से इस्तेमाल कर सकता है और बारह महीने इस्तेमाल कर सकता है। मुझे उम्मीद है दोस्तों आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए। चैनल पर अगर नए हैं और पहली बार वीडियो देखी है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करिए ताकि सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं। फिर मिलूंगा एक बढ़िया सी वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.